220 करोड़ में बनने वाली साउथ इंडियन मूवी जो अब तक 620 करोड़ रुपए कमा चुकी है। लेकिन क्यों? क्या है ऐसा इस मूवी में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। EZ Reviews के साथ मैं हूँ Eram Zaheer. Leo मूवी को डिफरेंट बनाता है इसका हॉलीवुड स्टाइल का एक्शन, म्यूजिक और थ्रिल। सच कहूँ तो ऐसा मास्टरपीस इंडिया में बनेगा ऐसा कभी सोचा भी नहीं था। मूवी के फर्स्ट हाफ की स्टोरी काफी इंगेजिंग, स्वीट, रोमांटिक है, जहां प्रद्युमन की खूबसूरत सी छोटी सी फैमिली दिखाई जाती है, जिसमें उसकी बीवी, एक स्कूल गोइंग बेटा और बेटी है। अपने दिल फरेब लोकेशंस की वजह से ये मूवी बनती है और भी इंटरेस्टिंग। एक रात प्रद्युमन के कॉफी शॉप में होने वाले वाकये से प्रद्युमन की पूरी लाइफ बदल जाती है। माय गॉड, यहाँ फायरिंग सीन जो दिखाया गया है वो तो नेक्स्ट लेवल है बॉस। अब वही प्रद्युमन जो शुरू में बेटे को फर्जी कहानी सुना के पूछता है, एक सिचुएशन में अगर दहशतगर्द आपके सामने खड़े हों और आपके हाथ में बंदूक हो तो क्या गोली चलाए बगैर इस मामले से निपटा जा सकता है? वो बेटे को समझाता है कि गोली चलाए बगैर भी गुजारा हो सकता है, लेकिन जब खुद पर आती है तो पांच सेकंड में पांच लोगों के सर पर डायरेक्ट गोली मार के उनका कत्ल कर दिया जाता है, यानी प्रैक्टिकल थ्योरी पे हावी हो गया। अब एक मासूम सा इंसान जो इससे पहले इंसानों को शदीद जख्मी करने वाले हाइनों को भी नहीं मारता और उसे जिंदा रेस्क्यू करता है, एक साथ पांच लोगों का कत्ल, अजीब बात है ना। पुलिस इंक्वायरी बैठती है, जज अदालत लगाते हैं, लेकिन प्रद्युमन बाइज्जत बरी हो जाता है क्योंकि ये सारी किलिंग्स उसने सेल्फ डिफेंस में की होती हैं। लेकिन जिन पांच गैंगस्टर्स को कत्ल किया गया है उनकी फैमिली भी प्रद्युमन के दुश्मन बन जाती है और फिर भरे बाजार में उस पर हमला कर देती है। लेकिन वो साउथ इंडियन मूवी ही क्या जिसमें एक हीरो 40 से 50 गुंडों को एक साथ मार ना सके, बिल्कुल वहां पे भी ऐसा ही दिखाया गया है। लेकिन ये फाइट सीक्वेंस भी एक नेक्स्ट लेवल का फाइट सीक्वेंस है। इस वाकये के बाद प्रद्युमन की फैमिली को पुलिस प्रोटेक्शन की जरूरत होती है, लेकिन पुलिस वाले इतनी आसानी से कहाँ मानने वाले थे, क्योंकि भरे बाजार में प्रद्युमन पे हमला होने के बावजूद भी उसको एक खरोश तक नहीं आती। इसके लिए दोस्त की मदद से प्रद्युमन अपने आप को खुद जख्मी करता है और पुलिस प्रोटेक्शन लेने में कामयाब हो जाता है। फिर क्या, बस ये न्यूज तो जंगल में आग की तरह सबसे बड़े विलन एंटनी दास तक पहुंच जाती है। एंटनी दास का रोल निभाया है संजय दत्त ने। एंटनी दास जैसे ही प्रद्युमन की तस्वीर देखता है तो उसको फौरन पता चल जाता है कि ये तो leo है। अब ये leo कौन है इसके बारे में आगे बताती हूँ। अब अगले हाफ में इसी बात को फिगर आउट करने में निकल जाता है कि एक सीधा साधा आम सा मासूम सा इंसान प्रद्युमन क्या वाकई सबसे बड़े ड्रग डीलर एंटनी दास का बेटा leo डास है?
दास इस बात का पता लगाने के लिए प्रद्युमन के कॉफी शॉप पहुंच जाता है, जहां वो प्रद्युमन को खुद को leo कहने पर जोर डालता है। इसी दौरान मुसलसल प्रद्युमन को leo कहने पर प्रद्युमन की बीवी और उसका दोस्त मिलकर सच का पता लगाने की कोशिश करते हैं, जिसमें हमें leo की बैक स्टोरी भी दिखाई जाती है। अब इसके आगे क्या होता है, क्या प्रद्युमन वाकई ही leo है, वो झूठ बोल रहा है या सच बिल्कुल ही मुख्तलिफ है? इससे ज्यादा मैंने आपको कुछ बताया तो Spoilers आ जाएंगे, तो इसलिए इस वीडियो का मकसद आपको कोई भी स्पॉइलर देना नहीं था। इसके आगे क्या होता है ये मूवी आपको खुद देखनी पड़ेगी। ये आपको नेटफ्लिक्स पे भी मिल जाएगी और भी ऑनलाइन वेबसाइट्स पे मिल जाएगी। अगर तो आपके सिनेमा हॉल्स में ये मूवी लगी है तो इस मूवी को सिनेमा हॉल्स में ही देखिए, लेकिन अगर आपके मुल्क में नहीं ये मूवी लगी है तो फिर तो नेटफ्लिक्स से ही काम चलाना पड़ेगा। इस मूवी को डिफरेंट बनाता है इसका हॉलीवुड स्टाइल का इंग्लिश म्यूजिक और बैकग्राउंड में चलने वाला फाइटिंग सीन्स पे भी म्यूजिक जो है वो भी इस मूवी की बैकबोन है। आपको मूवी का सेकंड हाफ थोड़ा सा लंबा और ड्रैग किया हुआ लगेगा, लेकिन फिर भी अटेंशन ग्रैब करने में कायम रहती है ये मूवी। इस मूवी की सबसे मजे की बात यह है कि ये फैमिली मूवी है, आप अपनी फैमिली के साथ देख सकते हैं, लेकिन खून खराबा इतना नेक्स्ट लेवल का दिखाया गया है कि बच्चों को दूर रखा जाए तो ही बेहतर है। मैं इस मूवी को 4.5 स्टार्स दूंगी। 0.5 स्टार सेकंड हाफ के बहुत लंबा होने की वजह से कटा है। आपको इस मूवी में क्या अच्छा लगा क्या बुरा मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। इसके साथ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसको बहुत सारा शेयर कीजिए। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।